हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ, घरों में सुरक्षित होंगे। ध्यान रखिएगा अपना। आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ बहुत ही कम ऑयल के अंदर और बहुत ही हेल्दी हाई प्रोटीन वाला नाश्ता, जो बच्चों को भी पसंद आएगा और बड़ों को भी। इसके लिए लिया है मैंने डेढ़ कप के करीब ये सूजी लिया है, सेमोलिना जिसे बोलते हैं, रवा भी बोलते हैं कुछ लोग। गाइज़ ये थोड़ा सा मेरा भुना हुआ सूजी है, यहाँ पर रोस्टेड काफ़ी मिलती है तो मैं ले लेती हूँ। वन एंड हाफ़ कप सूजी और कुछ रेगुलर मसाले हैं जिसमें से सिर्फ मैं नमक ही यूज़ करूँगी। और ये है बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, मेरे पास यही अवेलेबल है तो मैंने ये लिया। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी और इसके लिए लिया मैंने हाफ़ कैप्सिकम, हाफ़ गाजर। गाजर गाइस यहाँ पर यही है, विलायती गाजर ही मिलता है बारह महीने, यहाँ नहीं मिलता रेड वाला। एक ऑनियन लिया है। ये लिया है मैंने छोटा बाउल भर के दही, घर का दही है, थोड़ा खट्टा होना चाहिए दही, मर्ज़ी है आप डाल भी सकते हैं नहीं भी। और ये इसके लिए लिया है मैंने कुछ करी पत्ते और कुछ लिए हैं मैंने चार पांच हरी मिर्चें। गाइस दही वैसे भी मेरे हस्बैंड नहीं खाएंगे तो उनके बैच में मैं नहीं डालूँगी, अपने वाले बैच में मैं डाल लूँगी। गाइस अब इसमें सूजी में मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छा सा मिक्स दूँगी और इसको मुझे रनी नहीं रखना है, ना ही मुझे थिक रखना है और ना ही मुझे ये पेस्ट रनी रखना है। अपने हिसाब से आप देखिए मैं कितना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स कर रही हूँ। और पानी डालने के बाद में मैं इसको 20 मिनट या 15 मिनट ढक के रख दूँगी। 15 से 20 मिनट काफ़ी होते हैं, उसमें सूजी अच्छे से फूल जाएगी क्योंकि सूजी में पानी ऐड होते ही ना वो थोड़ी फूलने लगती है। अब मैं इसे 15 मिनट के लिए ढक के रख दूँगी मिक्सचर देकर, और ज़्यादा रनी बिल्कुल ना रखें। ध्यान रखिए मैं किस तरह से इसको ऐड कर रही हूँ पानी को। अब मैंने ये 15 मिनट के लिए रख दिया है ढककर। गाइस गाइस इतने मेरा ये फूलेगा बैटर, मैं इन सब्जियों को चॉप कर लूँगी और मोटा मोटा ही चॉप करूँगी बिकॉज़ ये मुझे चॉपिंग कटर में अपने फाइन चॉपिंग करना है। और आप हाथ से भी काट सकते हो, ज़रूरी नहीं है, बट सुबह के टाइम नाश्ते बनाने में काफ़ी टाइम लगता है तो मैं जल्दी जल्दी चॉपर का ही यूज़ कर लेती हूँ। अब गाइज़ मैंने मोटा मोटा सभी चीज़ों को काट लिया है। गाजर हो गया आपका, मिर्च हो गया। गाइज़ आप इसमें कोई सी भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। इसमें आलू बॉयल वाले जो होते हैं ना, आप उनको भी डाल सकते हैं, टमाटर भी डाल सकते हैं। कोई भी सब्ज़ी जो भी आपके घर में खाई जाती हो, जो ज़्यादा खाई जाती हो वही आप डाल लीजिएगा। गाइज़ मेरी सब्जियां कट गई हैं, इतने मैंने एक चमचा लिया है मुझे क्योंकि बहुत थोड़ा सा बनाना है इसके लिए तड़का। अब मैं ऑयल लूँगी दो दो स्पून के आसपास, और उसमें जो मस्टर्ड सीड्स होती है ना, सरसों के दाना, वो मैं ढाई स्पून डालूँगी। ये बहुत छोटा स्पून डाला है मैंने, अगर चम्मच से नापें तो एक चम्मच सरसों का दाना। और कुछ करी पत्ते डाल के तड़का मेरा बिल्कुल तैयार है।
जैसे ये चटकने लगेंगी तो मेरा तड़का बिल्कुल तैयार हो जाएगा। अब मैं इसको इसमें बैट, अपने बैटर में ऐड कर लूँगी और उसको ढक के रख दूँगी। अब देखिए गाइज़, यहाँ पर मैंने सारी सब्ज़ियाँ ले ली हैं जो मैंने मोटी मोटी कट की थी। अब मैं इनको चॉपर की सहायता से काट लूँगी। और इसमें गाइज़ मैंने एक इंच टुकड़ा अदरक का भी डाल लिया है। मैं भूल गई थी पहले, क्योंकि हम अदरक ज़्यादा खाते हैं तो हम हर चीज़ में ही अदरक ऐड करते हैं। गाइज़ अब मुझे इसको ना ही तो मोटा काटना है, ना ही बहुत बारीक फाइन करना है। देखिए किस तरह का मैंने कट किया है इनको। अभी मेरा पेस्ट भी बिल्कुल तैयार है। अब गाइज़ देखिए मेरा पंद्रह मिनट बाद बैटर बिल्कुल तैयार था। मैंने सारी सब्जियाँ इसके अंदर ऐड कर ली हैं और ऐड करने के बाद में मैं इसी चॉपर में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें फिर से मिक्स कर दूँगी, जिससे कि ये बैटर ज़्यादा थिक ना हो। देखिए गाइस ये कितना सूजी फूल गई है और कितना टाइट बैटर हो गया ये, क्योंकि सूजी पानी में जाते ही कितनी फूलने लगती है। थोड़ी सी देर बाद देखोगे ना फूलने लगती है। अब थोड़ा सा मैंने इसमें पानी अपनी हिसाब से डाल दिया, आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, बस ध्यान रखिए ज़्यादा रनी ना हो। अब इस स्टेज पे आके मैंने इसमें नमक ऐड किया है। नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा, हम ज़्यादा नहीं खाते तो मैंने अपने हिसाब से डाला है। अब इसको अच्छे से मिक्स दूंगी मैं। और ध्यान रखिएगा गाइस, बैटर का आप ध्यान रखिएगा, जिस तरह से मैं बना रही हूँ ना आपको इसी तरह से बनाना है। इसको ना ज़्यादा रनी रखें और ना ही ज़्यादा इसको थिक रखें। गाइस अब मैं यहाँ पर दही नहीं डालूँगी बिकॉज़ फर्स्ट बैच मैं हस्बैंड के लिए तैयार कर रही हूँ। अब गाइस इसके लिए लिया है मैंने एक Appam पैन। गाइस ये आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगा और ये ऑनलाइन ऐप पर भी मिल जाता है आजकल तो। और बस थोड़ा ध्यान रखिए थिक होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। अगर ये हल्का होगा ना तो ये अप्पे सारे जल जाएंगे। अब गाइस इसमें मैंने ओनली टू टू ड्रॉप करके ऑयल डाला है। आप ऑयल भी डाल सकते हैं, बटर भी डाल सकते हैं, जो आपका मन करे। अब जैसे ही ये मेरा हीट होगा ना, मैं इसमें डालूँगी मस्टर्ड सीड के तीन तीन चार चार दाने हर बाउल में, देखिए। और एक एक करी पत्ता मैं डाल दूँगी। आपकी मर्ज़ी, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं बिकॉज़ ये सिर्फ और सिर्फ सजावट के लिए, जिससे कि Appam देखने में बहुत सुंदर लगे, अदरवाइज़ इसके अंदर तो है ही। अब लास्ट स्टेज पे मैं डालूँगी इसमें बेकिंग पाउडर। ये देखिए कितनी छोटी सी चम्मच है, ऐसी करके ढाई चम्मच के आसपास में और चम्मच से नापें तो ये हाफ स्पून के आसपास बेकिंग पाउडर है। अब ये मिक्स को जल्दी से तैयार कीजिएगा मिक्स और इसमें सारे फिल कर दीजिएगा, जिस तरह से मैं फिल कर रही हूँ। ज़्यादा भी फिल नहीं करना है, जितना ये Appam का जो बाउल बना है ना उतना लेवल में आना चाहिए, उससे ऊपर ना करें, नहीं तो फिर वो जो और भी बुरे लगेंगे। और बेकिंग पाउडर गाइस इसलिए डालते हैं जिससे कि अच्छा सा फ्लफी बने और थोड़ा सा फूल जाए, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि है तो डालिएगा और नहीं है तो भी ना डालिएगा। मैंने यहाँ पर इनको ढक के रख दिया है, करीबन सात आठ मिनट के बाद मैंने चेक किए हैं।
देखिए गाइज़ इनको मैंने धीरे से पलट लिए हैं। ये Appam पैन के साथ ही आया था, ये लकड़ी का स्पैचुला टाइप का है, बट ये मुझे कुछ ख़ास पसंद नहीं है। इससे बेटर तो आप नाइफ़ की सहायता से या फिर स्पून की सहायता से पलट सकते हैं। देखिए मैं अब नाइफ़ की सहायता से जो आलू छीलने पील करने वाला होता है ना, उससे भी मैं पलट सकती हूँ, चम्मच से भी पलट सकती हूँ, आप भी कर सकते हैं। इनको गाइस ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, हल्का हल्का सुनहरा होने तक सिर्फ भूनना है, ज़्यादा नहीं। जैसे ही मैं इन सारों को पलट दूँगी, देन मैं इसमें एक चम्मच के आसपास ऑयल फिर से डाल दूँगी। ये चिपकने का तो कोई डर ही नहीं है बिकॉज़ नॉन स्टिक है, बट फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा सूखा सूखा भी नहीं अच्छा लगेगा। मैं हल्का सा ऑयल डाल दूँगी और फिर उसको ढक के फिर से रख दूँगी।
डाल दूँगी।
अब गाइज़ इतने वो मेरे अपने होंगे ना, मैं अपने लिए जो मेरा बैटर तैयार था मैं उसमें दही ऐड कर लूँगी, बिकॉज़ हम तो खा लेते हैं दही, हमें कोई दिक्कत नहीं है। बस हस्बैंड को थोड़ा एलर्जी है तो वो बिना दही का ही खाते हैं। हमने मैं मैंने इसमें दही ऐड कर दिया। और गाइज़ अभी मेरी सब्जियाँ भी आई हैं तो मुझे धनिया भी मिल गया, धनिया भी मैंने इसमें डाल दिया। जो सब्जी हो आपके पास डाल लीजिए, ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल कंपलसरी है कि ये जो मैं डाल रही हूँ वही आप डालें। अब देखिए गाइज़ मैंने धनिया ऐड करके इसमें मिक्स करके फिर से रख दिया है। देखिए क्या मेरे बैटर की थिकनेस है। अब गाइज़ इस यहाँ पर देखिएगा मैंने Appam को दोबारा से चेक किया है तो यहाँ पर मेरे Appam हो चुके हैं। गाइज़ देखिए इनको ना जलाना है और ना ही इनको हल्का भूनना है, बिल्कुल मतलब मीडियम आंच पर आप इसको रख के भूनिएगा, वो मेरे तैयार हैं। अब देखिए गाइज़ मैं अपना बैच तैयार कर रही हूँ, वो मैंने हस्बैंड को दे दिए हैं। ये देखिए गाइज़ मैंने दोबारा से वही प्रोसेस किया है जो पहले किया था, वही तेल और मस्टर्ड सीड्स डाल के, करी पत्ता डाल के। अब गाइज़ ये देखिए दूसरा बैच तैयार हो रहा है। दही वाले में और तो कुछ नहीं है, हल्का सा खट्टापन आएगा तो वो और भी अच्छा लगेगा। अदरवाइज़ आप दही स्किप पूरी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और देखिए Appam मेरे बिल्कुल तैयार हैं। आप इसको किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, नारियल की चटनी, इमली की चटनी या फिर हरी चटनी, किसी के भी साथ। यहाँ मेरे Appam बिल्कुल तैयार हैं। गाइज़ आप भी खा लीजिए। गाइज़ आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching my all videos.